एक बात याद रखना पागलो, पूछो का, कई बार नकली प्रोडक्ट की ऐसी पैकिंग की जाती है कि असली भी फेल हो जाता है। हाँ, तो जो चीज ज्यादा चमक धमक रही हो, जरूरी नहीं है कि वो असली ही है। हाँ, इसको कहीं पर भी घटा लेना, जो ज्यादा चमक धमक रहा हो या रही हो, जरूरी नहीं असली हो, खोखला भी हो सकता है। हाँ, क्योंकि जो नकली प्रोडक्ट होता है उसकी पैकिंग की पॉलीथीन हमेशा चमचमाती ही लगाई जाती है। बोलो सीताराम। जिस चीज में मिलावट हो उसी का एडवर्टाइजमेंट ज्यादा किया जाता है। जो रियल होता है वो अपने आप प्रोडक्ट बिक जाता है। भाई गाय माता का शुद्ध दूध बीस किलोमीटर अंदर जंगल में रख लेना, पीने वाले लोग वहां से खरीद कर पिएंगे, और मिलावट वाले को मेन हाईवे पर रखकर बोर्ड लगाकर बेचना पड़ता है। बस इतना अंतर है असली और नकली में। तो आज की कथा में ये सूत्र भी सुनकर जाइए कि जो ज्यादा चमचमा रहा हो जरूरी नहीं वो असली है। कई बार पुरानी बस का डेंट पेंट कर दो तो वो भी अच्छी नहीं लगती है, पर जब इंजन स्टार्ट करो तब पता लगता कि ये तो फटर फटर है, दो हज़ार ग्यारह का मॉडल है। उसी प्रकार पूतना मौसी नकली रूप धारण करके आई थी तो राक्षसनी, पूतना बालघातनी, बालघ्नि, पूतना लोक बालघ्नि राक्षसी रुधिरासना, रुधिरासना। लक्ष्मी जी जैसा रूप बनाकर पूतना मौसी कहाँ आई? गोकुल में आई। आ।